गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स वेलकम बेक टू मैं चैनल तो फ्रेंट्स देखिए थलकमल का प्लांट है और आज मैं इसी को रिपॉर्ट करूंगी और इनकी रूट्स भी देखिए पॉली बेक से बाहर निकल गई है तो इसे मुझे रिपॉर्ट करना बहुत जरूरी भी हो ठीकरी रख लेंगे या पत्थर वगरे के टुकडे भी रख सकते हैं या कॉटन या मच्छर दानी के आपके पास होंगे तो उसकी कटिंग करके आप इस पर रख सकते हैं ताकि मिट्टी बाहर ना आए और यह देखिए फ्रेंड्स मैंने मिट्टी तयार की है मैंने इसमें एक भाग मिट्टी मिलाई है एक भाग सेंड मिलाया है मैंने इस बर सेंड की मातरा सुड़ी ज़्यादा रख दी है और मैंने कोको पीट भी मिलाया है एक भाग तो नहीं मिलाया है थोड़ा सा मिलाया है कोको पीट और नीम खली और इसमें एक चमच फंगी साइड पावड में लगी है तो मैं इसमें मिट्टी बिल्कुल नहीं हटाऊंगी इस प्लांट से इसकी मिट्टी बहुत वेल ट्रेंड मिट्टी है बहुत अच्छी मिट्टी है सेंड वाले मिट्टी है और इनकी रूट्स देखिए कितनी अच्छी सी डेवलप हुई है तो मैं इसे रिपॉ और यह देखिए फ्रेंड्स यह ग्रो बैग है इसे मैं रख लूँगी तो नर्शरी से लाया हुए प्लांट की ग्रो बैग आप निकाल कर जरूर रख लीजिए तो मैंने इसमें गमले में देखिए जहां पर होल है वहां पर मैंने पथर के टुकड़े रख दिये हैं और इसमें मिट्टी भर लिया है इस तरह से आप मिट्टी डाल दीजे और आप चाहें तो हाप पार्ट मिट्टी और हाप पास सेंड भी रख सकते हैं मेरे पास मिट्टी की कमी है अभी तो जो भी मेरे पुराने गमली की मिट्टी है मैं उसी को यूज कर रही हूँ जो प्लांट मैंने अभी निकाले हैं तो बस फ्रेंट्स मिट्टी रखके बीच में आप सेंटर पे देखके इस तरह से प्लांट को रख दीजिए हमेशा सेंटर पी लगाने की कोशिस कीजिए प्लांट को ताकि जब भी इन में नहीं नहीं ब्रांच आए तो अगल वगल से कोई दिक्कत ना हो उपर की थोड़ी-थोड़ी सी मिट्टी में हलकी सी हटा देती हूं ताकि वेल ड्रेन मिट्टी बनाएंगे फ्रेंड्स तो बिल्कुल जब भी आप वाटरिंग करेंगे गमले से पानी तूरन ड्रेन आउट हो जाना चाहिए तो इसी तरह सी मिट्टी आप तयार कीजिएगा फिर आपके प्लांट देखिएगा किस तरह से ग्रोथ लेते हैं मेरे ग अगला प्लांट मेरा चंपा का है मैंने हमेशा आप लोग को दिखाया है इसकी छोटी सी कटिंग में लेकर आई थी बिल्कुल छोटी सी कटिंग और देखिए तीन इंज के पॉट में लगा है और इसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो गई है चार-पांच पत्निया नहीं करेंग मैंने 10 इंज का पॉट लिया है प्लास्टिक पॉट है और इसमें घंटी डालकर इसे लगा लूगी तो फ्रेंट्स तो मैंने बहुत सारे एक साथ मेरे को प्लांट लगाने थे तो मैंने मिट्टी तैयार कर ली है और इसी तरह की मिट्टी मैं सभी प्लांट में यूज करूंगी तो चलिए मैं गमले से प्लांट निकालकर इसकी रूट्स आपको दिखाती हूं कि कितनी अच्छी इसकी रूट और प्लांट भी अच्छे से सर्वाइब इस पॉर्ट में कर लेगा और अच्छे से ग्रोध भी लेगा तो देखिए इनकी जड़े बिल्कुल उपर तक आ गई है प्लांट की तो इसे मुझे रिपॉर्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है तो चलिए मैं इसे निकाल कर आप दिखाती हूं पॉर्ट से प्लांट को बाहर निकाल कर की कैसी है इनकी रूट्स तो देखिए फ्रेंड्स मेरे प्लांट की रूट्स कितनी अच्छी है और यह रूट वांड होने लगी थी देखिए गमले में भी इनकी जड़े लगी हुई है तो बस इसे निकाल लेना है और यह जो उपर आप देख रहे हैं केरी बैक का तुकड़ा है इसे में निकाल लूँगी और निकालने के बाद इस पॉर्ट में मैं मिट्टी भर कर इसे लगा लूँगी तो बस फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ बाई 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 बाई